Lecture 41 स्टार्ट करते हैं जी। CAF-1 FAR-1। KL वाला सवाल आपके होमवर्क में था, कितने बच्चों ने ट्राई किया? अच्छा, कितनों ने नहीं किया? कितनों ने नहीं किया बता दें, कुछ नहीं कहता। कितनों ने नहीं किया? ऊंचा हाथ खड़ा करें ना, ऐसे तो आप अभी ऐसे करके, जिन्होंने किया वो ऐसे हाथ खड़ा करते हैं, जिन्होंने पूछा नहीं किया जी ऊंचा हाथ खड़ा करें। अगली बार करना है, अगली बार इस दफा पास नहीं करने का इरादा है, इस बार नहीं पास करना, अगली बार अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। एक बार अकाउंटिंग सही समझ नहीं ना आती, दो बार अच्छे तरीके से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, है ना? क्या यही इरादा है? बेशर्मो, करप्शन करते हो घर वालों के पैसों के ऊपर। अच्छा जी, ये वर्किंग मैंने पहले कर ली है क्योंकि ये वर्किंग आपने पहले कर रखी है, ठीक है। प्रॉफिट एंड लॉस तो आया कोई नहीं था इसमें, ये रिवैल्यूएशन ही है जी। क्वेश्चन था, जरा रिवाइज करते हैं जल्दी से। पांच buildings were acquired in same vicinity on यकम जनवरी 10 for 200 million, useful life is 20 years, ठीक है। अब, अब देखते रहें साथ साथ स्टेप बाय स्टेप प्लीज। उसके बाद ये जाकर रीवैल्यू हो रही है यकम जनवरी 16 को 480 पर। तो यकम जनवरी 10 से यकम जनवरी 16 तक कोई ऐसा इवेंट दरमियान में नहीं आया कि हमें डिटेल्ड वर्किंग करनी पड़े। ना तो दरमियान में कोई रिवैल्यूएशन हुई, ना ही ये रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड था कि हर साल रेट ने बुक वैल्यू पे लगना है। हम सुकून से यकम जनवरी 10 से यकम जनवरी 16 तक जंप कर सकते थे, ठीक है। वो ये जब ईद की छुट्टियां आपने की थी ना, ईद से पहले ईद के बाद ये सवाल करवाया था, तो ये वर्किंग आप लोगों को करवाई हुई है, ठीक है। क्या अभी भी कोई ऐसा बच्चा है जिन, जिसने उनमें से कोई लेक्चर नहीं लिए हुए? मैं नजर आ जाए ना, मैं कसम से उसको पूछना कहूं। अच्छा, तो यकम जनवरी 10 से 31 दिसंबर 15 या यकम जनवरी 16 एक ही बात है, हम डायरेक्ट जंप करके आएंगे। देखें यकम जनवरी 10 पे कॉस्ट थी, ठीक है, और हम यकम जनवरी 10 की 200 कॉस्ट से 31 दिसंबर 15 तक डेप्रीसिएशन की बजाय अक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन निकालते हुए आगे 200 कॉस्ट थी जी, 20 साल लाइफ थी, तो 200 डिवाइड बाय 20 एक साल की डेप्रिसिएशन आई। और यकम जनवरी 10 से 31 दिसंबर 15 तक कितने साल, जबानी देखने वालों ने 5 लिखा होता है, ठीक है ना, तो ध्यान से देख लिया करो। 31 दिसंबर 10, 11, 12, 13, 14, 15, कितने साल गुजर गए? 6। तो आपने 200 बटा 10 इंटू 6 किया तो 60 की डेप्रिसिएशन आ गई, 6 साल की इकट्ठी डेप्रिसिएशन 31 दिसंबर 15 तक, और 31 दिसंबर 15 पर बुक वैल्यू नजर आ रही है 140, ठीक है जी। अभी कोई सरप्लस नहीं है हमारे पास पहले से, ठीक है ना, जीरो पड़ा हुआ है। अब रीवैल्यूएशन हो रही है यकम जनवरी 16 पर, 480 पे एसेट को लेकर गए, ठीक है। तो एक लाइन खाली छोड़कर क्या लिखा करते हैं आप, रीवैल्यूड अमाउंट, ठीक है। अब 140 और 480 को कंपेयर किया जी, सॉरी ओके, जज़ाकल्लाह जी। एक सौ चालीस को चार सौ अस्सी से कंपेयर किया तो सरप्लस आ गया थ्री फोर्टी का, ये एसेट डेबिट सरप्लस क्रेडिट, ठीक है, और यही आपका नीचे बैलेंस में भी नजर आने लग गया। इसके बाद वो वाला काम जो हमने नया सीखा था, इकतीस मार्च सोलह पर तीन बिल्डिंग्स बिक गई थर्टी ईच की, तो इकतीस मार्च पे पांच में से तीन बिल्डिंग्स बिक गई, तो इकतीस मार्च सोलह तक इन तीन बिल्डिंग्स की डेप्रीसिएशन चाहिए थी हमें, फिर इन तीन की बुक वैल्यू इस दिन तक की ताकि यहां से माइनस कर दें, और रिमेनिंग टू बिल्डिंग्स की पूरे बारह महीनों की डेप्रिसिएशन निकाला करते थे, और ये तीनों चीजों के लिए हम वर्किंग टू और वर्किंग थ्री करते थे, ठीक है। तो वर्किंग टू में हमने क्या निकालना होता था जी, depreciation and book value of disposal, पहली दो फिगर्स हमें मिल जाएं, ठीक है। इसके लिए आपको क्या टिप दी थी मैंने कि बिकने वाले एसेट्स को लेटेस्ट रीवैल्यूएशन की डेट से दोबारा यहां पर लिखो और इनकी वर्किंग अलग से कर लो। ये आसान सवाल होते हैं नॉर्मली, जो जिस साल के स्टार्ट में रीवैल्यू होता है उसी में बिक रहा होता है एसेट, लेकिन हो सकता है कभी टेस्ट में या पर्चे में ऐसा सवाल आ जाए कि यकम जनवरी सोलह को मिसाल के तौर पे रीवैल्यू हुआ और इकतीस दिसंबर सोलह वाले, यार ये बिल्कुल ही ना लूज हो गया, पता नहीं क्या मसला है, इसको देख लें, ठीक है। अब यकम जनवरी सोलह को ये एसेट रीवैल्यू हुआ तो इकतीस दिसंबर सोलह आ गया, ये एसेट बिका नहीं, मिसाल के तौर पे सत्रह में जाके बिका या सत्रह में भी नहीं बिका, अठारह में जाके बिका, जब मर्जी बिका, ये वर्किंग का फॉर्मेट जो है ये आपको हमेशा हेल्प आउट करेगा, ठीक है ना। क्योंकि आपको क्या चीज चाहिए होती है, बिकने वाले एसेट की रीवैल्यूड अमाउंट डिस्पोजल की एंट्री के लिए, और उसकी अक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन चाहिए होती है जो इन दोनों के दरमियान होता है। तो दरमियान में जितना मर्जी अरसा पड़ जाए, ये दो फिगर्स आप नेट करके ये एक्यूमुलेशन भी निकाल सकते हैं, ठीक है ना। बहरहाल हमने क्या किया, हमने चार सौ अस्सी टोटल रीवैल्यूएशन सरप्लस है, सारी बिल्डिंग्स का रीवैल्यूएशन सरप्लस चार सौ अस्सी है, इसमें से हमें तीन का सरप्लस चाहिए, तो हमने कहा ये सब का सब पांच का है, डिवाइड बाय फाइव किया, पर बिल्डिंग रीवैल्यूड अमाउंट आ गई, सरप्लस नहीं सॉरी रीवैल्यूड अमाउंट है, ठीक है। चार सौ अस्सी पांचों बिल्डिंग्स की रीवैल्यूड अमाउंट है, हमें तीन की चाहिए, तो हम क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तीन से, ठीक है। तो क्या आंसर आ गया, टू एटी एट। ये टू एटी एट क्या है जी, ये टू एटी एट, ये टू एटी एट जाने वाली डिस्पोज होने वाली बिल्डिंग्स की रीवैल्यूड अमाउंट है। सरप्लस के लिए भी वैसा ही करना है। टोटल सरप्लस कितना है जी, तीन सौ चालीस, तीन सौ चालीस है पांच बिल्डिंग्स का सरप्लस, ठीक है। हमें चाहिए तीन का, मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, तो दो सौ चार सरप्लस आ गया। अब ये एसेट बिकने वाले हैं तो इनकी डेप्रीसिएशन इकतीस मार्च सोलह तक हमने करनी, तो क्या करें, इस दो सौ अठासी को पकड़ें आप जिसने डेप्रीशिएट होना है, ठीक है, और ये दो सौ अठासी डिवाइड करना है आपने रिमेनिंग लाइफ पे, और रिमेनिंग लाइफ आपने निकालनी है रीवैल्यूएशन के दिन खड़े होकर। यकम जनवरी सोलह को रीवैल्यूएशन हुई थी ना, तो यकम जनवरी दस को खरीदा गया एसेट यकम जनवरी सोलह तक कितने साल गुजार चुका है, ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, कितने, छह साल, वो भी निकाले थोड़ी देर पहले, ठीक है। तो अगर बीस टोटल लाइफ थी, छह गुजर गए, तो रिमेनिंग ये दो सौ अठासी को चौदह से डिवाइड किया तो पूरे साल की डेप्रिसिएशन आएगी बिकने वाले एसेट्स की, लेकिन ये पूरा साल डेप्रिशिएट नहीं होने थे, इनको थ्री बाय ट्वेल्व कर दिया हमने, ठीक है जी।
ओके, अच्छा, इसी तरह से सरप्लस जो 204 का है इसके साथ भी सेम ट्रीटमेंट किया, इसको डिवाइड किया 14 से, ये तो पूरे साल का सरप्लस ट्रांसफर हो जाता। हमने कहा नहीं, डेप्रीसिएशन के नाम पर जो जाना है वो सिर्फ डेप्रीसिएशन के बराबर ही हो, यानी इसको भी 3/12 कर लें, ठीक है ना। ट्रीटमेंट मतलब 100% वही रखते हैं हम। तो आंसर आ गया हमारा 5 और 4, और हमारे पास बुक वैल्यू भी आ गई, तो डेप्रीसिएशन भी हमें मिल गई, ये डेप्रीसिएशन मिल गई हमें जाने वाले एसेट्स की 3 महीने की, और ये बुक वैल्यू मिल गई हमें जाने वाले एसेट्स की 3 महीनों की, ठीक है जी, डन, ओके। इसी दिन की अब ये दो फिगर्स तो हमें मिल गई, टू एटी एट, ये, अ, फाइव भी मिल गया और 283 भी मिल गया। ये आके हमने यहाँ पर लिख दिया 5 माइनस और 283 भी माइनस, ठीक हो गया। अब रह गई बकाया बिल्डिंग्स की पूरे साल की डेप्रीसिएशन, तो उसके लिए एक अलहदा वर्किंग कर ली थी हमने, कहा था जी दोनों तरीके हो सकते हैं, 480 में से 288 माइनस कर दो, या उसी तरह से 480 को कहो ये 5 का रीवैल्यूड अमाउंट 5 की है तो 2 की चाहिए तो मल्टीप्लाई बाय 2 कर दो, 192 आ गया, ठीक है। 192 को रिमेनिंग लाइफ पे आपने डिवाइड किया तो पूरे साल की डेप्रिसिएशन आ गई, और ये पूरे साल की ही डेप्रिसिएशन आपको चाहिए, यहाँ पे फ्रैक्शन नहीं लगा क्योंकि ये वो बिल्डिंग्स हैं जो बिकी नहीं है, ठीक है। ऐसे ही सरप्लस टोटल में से निकाल लें, 204 को माइनस कर लें तब भी आपका 136 आ सकता है, नहीं तो आप ऐसे भी कर सकते हैं कि 340 सरप्लस 5 बिल्डिंग्स का है, 2 का निकलेगा 136, उसको करो 14 पर डिवाइड तो आपका 10 का ट्रांसफर वाला भी आ गया, ठीक है। ये 10 है, अच्छा ऊपर, अच्छा ऊपर है, ठीक है जी। तो अब ये 14 की फिगर, ये 10 की फिगर भी आ गई, ठीक है जी, ओके। ये 283 और 200 भी आ गया, ये 5 और 4 भी आ गया, ठीक है, सबके सब आ गए जी, बोलो। अच्छा, डिस्पोजल की एंट्री जरा मैंने बच्चों को रिवाइज कराई पिछली क्लास में। डिस्पोजल की एंट्री करने के लिए मैंने आपको समझाया हुआ है कि आप अपनी वर्किंग 2 में आओ, यहाँ से आपको दोनों फिगर्स मिलेंगी। पहली, एसेट अकाउंट को क्रेडिट करना है जाने वाले एसेट्स की रीवैल्यूड अमाउंट से, कॉस्ट से नहीं, रीवैल्यू होने वाले एसेट की तो रीवैल्यूड अमाउंट पड़ी होती है, ठीक है, और वो हमें नजर आ रही है यहाँ पे कितनी है, 288। तो एसेट अकाउंट में से क्रेडिट हो गया 288। जाने वाले एसेट की अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन को डेट ऑफ लेटेस्ट रीवैल्यूएशन से डेट ऑफ सेल तक, वो वैसे तो ये सामने ही है, 3 महीने ही बनते हैं, यानी ये डेप्रिसिएशन मिल रही थी 5 की, लेकिन मैंने फिर भी आपको ये तरीका सिखाया हुआ है मुश्किल सवालों के लिए, ठीक है, कि क्या करो, अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन निकालो कैसे, कॉस्ट माइनस बुक वैल्यू करके, ठीक है। बहरहाल ये 5 की फिगर भी हमें चाहिए होती है, तो 5 डेबिट हो गया अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन। फिर सवाल ने कहा था 30 ईच की बिकी, तो 3 बिकी हैं तो फिर 90 रुपये टोटल हो गया, तो ये 90 रुपये कैश में डेबिट हो गया और balancing figure profit and loss में आ गई। फिर मैंने आपको कहा था कि ये आप कर लोगे, 283 को यहां से माइनस कर दिया आपने, लेकिन ये 200 उस रिमेनिंग का सरप्लस फिर भी रह जाएगा। खैर यहां से ये समझना मुश्किल है, अकेले डिस्पोजल वाले में ये बात समझा दी थी कि अगर एसेट बिक रहा है तो बिकने वाले एसेट का जितना सरप्लस पड़ा हुआ है वो भी ट्रांसफर करना रिटेन्ड अर्निंग में। तो कितना सरप्लस पड़ा हुआ है, 200 का पड़ा हुआ है, इसकी एंट्री क्या कर दिया आपने, रियल सरप्लस डेबिट रिटेन्ड अर्निंग, ठीक है ना। ये जरा मैंने रिवाइज करवाया था बच्चों को डिस्पोजल की एंट्री को भी, ठीक है। अब ये वर्किंग होने के बाद आपसे मैंने रिक्वायरमेंट आपकी ये थी कि आप ये नोट बना कर लाएंगे, ऐसे ही है, ठीक है।
तो ज़रा इसको थोड़ा और स्मार्ट करके बना लेते हैं जी। अच्छा जी, कितने बच्चे नोट बना के हैं, ज़रा दोबारा हाथ खड़ा करें। पास होने वालों के हाथ देख लो भाई। अच्छा गुस्सा ही कर गए हो आप लोग, बददुआएं देने लग गए हो मुझे, हैं। पॉज करें आराम से भाई। क्या कुछ होता है जी इसमें? ओपनिंग, ट्रांसफर, रीवैल्यूएशन, एडिशन वैसे है तो नहीं, पर्चे में वक्त बचा सकते हैं, लेकिन चलो लिख लेते हैं। एडिशन, डिस्पोजल और क्लोजिंग, ठीक है। फिर ओपनिंग, अच्छा स्टार्ट ऑफ द ईयर है तो पहले ट्रांसफर कर लो, फिर डेप्रीसिएशन, फिर डिस्पोजल, फिर क्लोजिंग, ठीक है जी। तो ये थोड़ी सी जगह ज़रा हमने बचा ली, ज़रा आपकी तस्वीर खींचने में आसानी हो जाएगी। इनको भी ऊपर ले आओ, चलो भाई। अच्छा जी, अब आपने नोट बनाना है 31 दिसंबर 2016 का। नोट बनाना है 31 दिसंबर 2016 का, जिसकी ओपनिंग डेट क्या होगी? यकम जनवरी 16। तो यकम जनवरी 16 पर खड़े होकर ही आपने बस कैलकुलेट कर लेना है इस बैलेंस को। कभी भी नहीं, कभी भी नहीं। यकम जनवरी 16 के लिए आपको एक दिन याद हो तो पीछे जाना पड़ेगा, और 31 दिसंबर 15 पे ये, ये, ये आप लोग खड़े होंगे, ठीक है। और 31 दिसंबर 15 पे खड़े होकर आप सवाल से सवाल पूछेंगे कि सवाल सवाल क्या ये एसेट 31 दिसंबर 15, इसमें 15 ही है ना, या उससे पहले कभी रीवैल्यू हुआ? अच्छा, अब इस सवाल में आके आपने देखा तो ये एसेट 31 दिसंबर, ये एसेट है जी, ये क्या ये एसेट 31 दिसंबर 15 या उससे पहले कभी रीवैल्यू हुआ? जवाब आया नो। तो अगर ये एसेट 31 दिसंबर 15 या उससे पहले कभी रीवैल्यू नहीं हुआ तो फिर एसेट अकाउंट में क्या पड़ा होगा? कॉस्ट। और अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट में डेट ऑफ परचेज से 31 दिसंबर 15 तक की डेप्रिसिएशन। तो कॉस्ट कितनी है? सवाल से देख के बताओ कॉस्ट कितनी है? 200 कॉस्ट है। 31 दिसंबर 15 पे ये कॉस्ट पड़ी होगी, और यकम जनवरी 10 से यकम जनवरी 10 से 31 दिसंबर 15 तक की डेप्रिसिएशन पड़ी होगी, अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट। तो कॉस्ट 200 ओपनिंग, अच्छा जो 31 दिसंबर 15 पर क्लोजिंग होगा 200, वही यकम जनवरी 16 का ओपनिंग बन गया। फिर 31 दिसंबर 15 तक की डेप्रिसिएशन, ये अभी अभी तो निकाली थी, ये, ये यकम जनवरी 10 से 31 दिसंबर 15 तक 5 साल की डेप्रिसिएशन, ये 31 दिसंबर 15 का क्लोजिंग बैलेंस है, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन का 60, तो ये यकम जनवरी 16 पर हमारा ओपनिंग बैलेंस बन जाएगा। कितने बच्चों ने सही निकाल लिया था? कितनों से गलती हुई?
गलती वाले बताते ही नहीं है गलती हुई, शर्म आती है पता नहीं क्या। गलती बताएंगे तो शेयर करेंगे तो हम लोगों को सीखने का मौका मिलेगा। अटैम्प्ट किए हुए बच्चों की गलती के ऊपर कोई, कोई गुनाह नहीं है, कोई गुस्सा भी नहीं है। सवाल को अटैम्प्ट करना, होमवर्क को अटैम्प्ट करना ये ज़रूरी है। समझा तो मैं देता हूँ, जो अटैम्प्ट किए बगैर मुंह उठा के आते हैं वो मुंह रख के आया करें, सही कह रहे हो जी। उसके बाद जी साल का पहला ही दिन है, एसेट क्या हो गया, रीवैल्यू। तो रीवैल्यूएशन के दिन जितना बैलेंस पड़ा है एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन के अकाउंट में वो ट्रांसफर कर देंगे एसेट अकाउंट में। तो accumulated depreciation debit, asset credit, done जी। उसके बाद सरप्लस या लॉस रिकॉर्ड करना है, तो सरप्लस आया 340 का, एसेट बिल्डिंग में डेबिट कर दो 340, सरप्लस फिलहाल छोड़ो, मूवमेंट में देखेंगे तो 340 से रीवैल्यूएशन पॉजिटिव साइन के साथ आ गई। कोई एडिशन है जी? नहीं। डिस्पोजल के लिए आपको कहा था कि ये दो फिगर्स आपको चाहिए, ये दो फिगर जो लाल की हुई हैं, जिससे स्टार्ट की है वर्किंग और जो एंड के बाद आपने निकाली, इन दोनों को कंपेयर करके ये दो फिगर्स आपकी हमेशा, ये आपके नोट की फिगर्स हैं, इसके अलावा तीसरी की कोई जरूरत नहीं है नोट बनाते हुए आप, ठीक है ना। बस ये याद रखना कि ये निकालते हुए ये ध्यान रहे कि डायरेक्ट इसको उठाने की आदत ना बनाना। ये तो तब है जब इसी साल में रीवैल्यू हुआ और इसी साल में 2 4 5 6 7 8 महीनों बाद बिक गया, ठीक है ना। अगर यही अगले साल पे चला जाए, उससे अगले साल पे चला जाए, तो फिर ये फिगर एक तो नहीं होती, तो फिर इस तरह से आदत बना के रखो अकोमोडेशन निकालने की, ठीक है ना। तो ये दो फिगर्स हमारी डिस्पोजल के अकाउंट में, डिस्पोजल की एंट्री में जो एसेट अकाउंट क्रेडिट होता है और अकोमोडेशन डेबिट होता है, नोट की यही दो चीजें ही है ना, एसेट अकाउंट अकोमोडेशन अकाउंट, ठीक है। यही दो फिगर्स हमें चाहिए। 288 एसेट अकाउंट में से क्रेडिट कर दोगे बिल्डिंग में से, ठीक है, और डिस्पोजल अकाउंट में कितना जी, 5 ये माइनस, ठीक है। एक ये चीज़ अहम है। उससे अगली चीज़ अहम क्या है, डेप्रीसिएशन लेते हुए सिर्फ 5 नहीं लेना, सिर्फ 14 नहीं लेना। देखो 5 की डेप्रीसिएशन भी पहले डेप्रिसिएशन एक्सपेंस डेबिट होकर अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन में क्रेडिट होगी तो तभी डिस्पोजल के दिन डेबिट होगी ना, तो इसलिए डेप्रीसिएशन निकालते हुए आपने ये 5 भी लेना है, भूलना नहीं है, और ये 14 भी लिया करना है। तो 14 जमा 5 डेप्रीसिएशन है आपकी, 14 प्लस, अभी बच्चा एक, एक बच्चे ने कल भी कहा था पहले 5 लिखे, पता नहीं क्यों 5 प्लस 14, ठीक है जी, कितना 19, वैसे फर्क तो कोई नहीं पड़ता था जी, सही है। उसके बाद क्लोजिंग बैलेंस 192, ये देखो 192 इसकी रीवैल्यू जो बच गई है उन्हीं की क्लोजिंग में बड़ी होती है ना रीवैल्यू अमाउंट, ठीक है, 192 और इधर क्लोजिंग, अब 192 में से 14 को माइनस कर दें तो वन, 178, ठीक हो गया। Okay, next measurement basis, measurement basis कौन सी है जी, रीवैल्यूएशन मॉडल है, मेथड स्ट्रेट लाइन है, लाइफ जो यूज हुई है इस साल में वो 14 है, 14 है, ठीक है जी, सही है।
चलें जी, अब सब नोट्स को देख लें एक दफ़ा, थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं, वैसे नहीं नीचे रहने ही देते हैं, साइड पे बना लेते हैं, जगह है काफ़ी इसमें, इधर साइड पे करके बना लेते हैं। अच्छा जी, अब सब नोट्स में सबसे पहला सब नोट लास्ट रिवैल्यूएशन, तो ट्वेल्व, अ, नाइन है, नाइन नंबर है, nine point one. Last revaluation was performed on ये एक यकम जनवरी सोलह बाय फलां फलां फलां, ठीक है जी। Nine point two, had there been no revaluation asset account would have shown following balances as on इकतीस दिसंबर दो हज़ार सोलह। कॉस्ट निकाल लेते थे और एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन इसमें से माइनस कर लेते थे। अच्छा, कल एक बात कही थी आपको, होमवर्क भी करके आना कहा था, दो लेजर्स बनाने का कहा था ना। बहरहाल कल मैंने आपको ये कहा था कि आप अगर इकतीस दिसंबर सोलह पर कॉस्ट मॉडल के हिसाब से ये दोनों चीज़ें निकालना चाह रहे हैं कि कभी रिवैल्यूएशन ना हुई हो, और जिस दिन ये एसेट खरीदे थे उस दिन से इकतीस दिसंबर सोलह तक आते आते इनमें से कुछ बिक गए हैं, भाई अगली क्लास में ना मसला ये हल करा दें मुझे काइंडली, ठीक है जी। इकत-, आपने एसेट्स जो खरीदे हैं इकतीस दिसंबर सोलह तक आते आते अगर इनमें से कुछ एसेट्स बिक गए हैं तो समझो जो एसेट बिक गए वो कभी थे ही नहीं, ठीक है। मतलब पाँच, दो सौ कॉस्ट है, दो सौ कॉस्ट है ना, दो सौ कॉस्ट तो है सारों की, पाँच के पाँच की, इनमें से तीन बिक गए, समझो वो थे ही नहीं। हम कहते हैं हमारे पास थे ही हमेशा से कितने, दो एसेट्स, कितना बना एटी। इन्हीं एटी को आज तक डेप्रिशिएट कर दो, एटी डिवाइडेड बाय कितनी थी लाइफ, ट्वेंटी। ये यकम जनवरी पंद्रह से इकतीस, यकम जनवरी दस से इकतीस दिसंबर, अब पंद्रह तक नहीं लाना, अब सोलह तक लाना है। यहाँ वर्किंग में पंद्रह तक लाए थे, ठीक है ना, इसको कंफ्यूज नहीं कर लेना, ये तो पिछले साल के एंड तक था। अभी हम इस साल के एंड पे नोट बना रहे हैं, इकतीस दिसंबर सोलह के साल का नोट बना रहे हैं और इस साल के एंड पर ये लेकर आना है। तो यकम जनवरी दस से इकतीस दिसंबर दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, कितने साल, सात साल हो गए जी। ट्वेंटी एट बुक वैल्यू जी सर,
सर दो सौ में डिस्पोजल होने वाले ऐसे।
भाई कहीं हो ही नहीं सकती, मैंने कहा वो है ही नहीं सवाल में। आपने घर पे, आपने एक मिनट, एक मिनट, आप ज़रा उधार पूरा करें ना। आपने घर पे, मैंने कहा था, मैंने कहा था कि आपने इकत, ये, ये इस सवाल के अंदर ये दोनों अकाउंट्स बनाने हैं। अ, कौन कौन से साल के जी, अ, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, चार साल के ये अकाउंट्स बना के लाने हैं। आपने बनाए? किस किस ने बनाए, किस किस ने? ये देखो सिर्फ दो से तीन बच्चे हैं। लेजर्स कहे थे बनाने को, कहे थे, कितने बच्चों ने बनाए, कितने बच्चों ने? दो से चार बच्चों ने। शर्म की बात यह है कि उस्ताद जो कहता है उसको इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती, फिर पर्चे में बैठे होते हैं। ये सवाल का जवाब मुझे तब तक नहीं देना चाहिए जब तक मैंने आपको जो कहा था लेजर्स बना के आए आप वो ना बना लें, ठीक है। अभी मैं एक बार दे रहा हूँ, आइंदा के लिए ये बात ज़हन में रख लें, ऐसी हरकत करेंगे तो अपनी जिम्मेदारी पे करेंगे, ठीक है। एक शॉर्टकट, भाई बातें क्यों हो रही हैं, जब मैं कहता हूँ कि क्लास खामोश हो जाए तो क्या आप लोग अपने आप को क्लास में नहीं समझती हैं फीमेल स्टूडेंट्स? अगर नहीं समझती हैं तो क्लास से बाहर जाएं फिर। जी बेटा देखो, एक शॉर्टकट बनाया जाता है तो वो फ़ायदे के लिए होता है, लेकिन लॉजिकली उसको समझना ज़रूरी होता है। मैंने आपको ये कहा था कि अगर आप चार साल का अल्लाह आपको तौफीक दें और चार साल के लिए आप ये दोनों अकाउंट्स बनाएं उम्र वाले सवाल में कि कभी रीवैल्यूएशन हुई नहीं थी, पाँच सौ के एसेट से आज तक पाँच सौ के ही हैं, तो आप इंशाल्लाह इसी कंक्लूजन पे पहुंचेंगे जो मैंने शॉर्टकट लेके आपको समझाया। ठीक है, क्या देखो छोड़ो इस बात को, चलो मैंने ये अकाउंट्स बना लिए थे, मुझे पता था इस बात का। ठीक है, अगर ऐसे, लेकिन खबरदार किसी ने तस्वीर खींची तो नहीं खींचने दूंगा तस्वीर। ठीक है, कोई तस्वीर खींचते हुए नजर आए हाइब्रिड में खड़ा कर दो उसे, मैं क्लास से निकालूंगा बाहर। जब तक कल बना के नहीं आओगे मैं क्लास में भी नहीं बैठने दूंगा। एक चीज़ कही है करते ही नहीं है। ठीक है, यकम जनवरी पंद्रह को एसेट खरीदा पाँच सौ का, इकतीस दिसंबर पंद्रह तक ये पाँच सौ के ही एसेट थे और कोई नया एसेट ना आया ना कोई पुराना गया, तो depreciation expense debit, accumulated depreciation credit पचास से हो गया, क्लोजिंग पाँच सौ, क्लोजिंग पचास। अगले साल यही बन गए ओपनिंग सोलह के स्टार्ट में। फिर कोई एसेट नहीं खरीदा ना बेचा, तो इकतीस दिसंबर सोलह पर यही पाँच सौ के एसेट्स पड़े हैं, लेकिन सोलह के साल की मजीद डेप्रिसिएशन आई, पाँच सौ एसेट्स सौ तक डेप्रिसिएशन पहुंच गई, यही ओपनिंग बन गए। मोबाइल जेब में डाल ले, डाल ले बेटा, और डाल दे, डाल दे, डाल दे, मैं क्वेश्चन नहीं निकालना, क्वेश्चन की जरूरत ही नहीं, मैं बता रहा हूँ ना जो सुन, वो जेब में डाल ले मेरा बेटा जी। इकतीस दिसंबर सोलह से यकम जनवरी सत्रह पे ये एसेट, किताब सामने रखो, इसके सवाल हो इसके सामने जी। आ, ये ओपनिंग पाँच सौ और ओपनिंग सौ आ गया। फिर इस साल ना कोई एडिशन सत्रह में हुआ ना कोई डिस्पोजल हुआ, तो क्लोजिंग यही पाँच सौ और एक पचास की और डेप्रिसिएशन आई और एक सौ पचास हो गया। फिर यही बना ओपनिंग पाँच सौ और एक सौ पचास। अब इस साल में एक एसेट, एक मतलब दस में से चार बिल्डिंग्स हो गई थी डिस्पोज। हमने कहा था डिस्पोजल अकाउंट में जाने वाले एसेट्स की कॉस्ट फेंकनी है, क्योंकि एसेट अकाउंट एट कॉस्ट बन रहा है, रीवैल्यूएशन मॉडल तो हम सोच ही नहीं रहे। ठीक है, तो अगर टोटल कॉस्ट है पाँच सौ दस बिल्डिंग्स की, तो जो चार गई हैं उनकी कितनी है दो सौ, तो दो सौ की कॉस्ट एसेट अकाउंट में से निकल गई। जब निकल गई तो क्लोजिंग पे कोई कॉस्ट पड़ी होगी? यस वाले, केड़ा सी यस वाला, ऑटो पे यस सर, ऑटो पे यस, पीछे से आवाज आई है जी। सुने, अगर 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 ये जाने वाली बिल्डिंग्स की कॉस्ट एसेट अकाउंट में से क्रेडिट कर दी गई तो क्या क्लोजिंग डेट पर ये कॉस्ट पड़ी होगी? तो इसीलिए कहा था कि सोचो ऐसे कि कभी ये थी ही नहीं, क्योंकि हमने इकतीस दिसंबर अट्ठारह का क्लोजिंग चाहिए, जिस दिन ये चार बिल्डिंग्स हैं ही नहीं जो बिक चुकी हैं। तो इसीलिए हमने डायरेक्टली ये किया कि हमने पाँच सौ बटा दस करके छः कर दिया। देखो वही तीन सौ का क्लोजिंग बैलेंस आ रहा है या नहीं आ रहा। अब आपने इतनी मेहनत करके जो काम करना है वो सारा काम इस शॉर्टकट से हो रहा है, इसलिए शॉर्टकट बनवाया था। ठीक है ना। तो <clears throat> आप चलें पूरा सवाल कर लेते हैं ज़रा एक बार।
आप ये देखें 31 दिसंबर 18 तक आते आते ये 200 माइनस एसेट के अकाउंट में से एसेट की कॉस्ट को क्रेडिट कर देंगे, कर दिया हमने। डिस्पोजल अकाउंट मैं नहीं बना रहा, ठीक है, डिस्पोजल अकाउंट मुझे बनाने की जरूरत नहीं है, अगर आप वैसे ही बनाओ घर पे बना लो बेशक, ठीक है। डिस्पोजल अकाउंट में ये 200 रुपये इधर आ जाएगा एसेट अकाउंट, ठीक है। स्टेप 2, जाने वाले एसेट की सारी जिंदगी की डेप्रीसिएशन एक्यूमुलेशन अकाउंट में से डेबिट कर दो, डेबिट कर दो, ठीक है। तो जाने वाले एसेट्स कितने हैं, ये देखो ये 200 की कॉस्ट है, तो यही जाने वाले एसेट्स हैं, ठीक है। ये जाने वाले एसेट्स की लाइफ 10 साल थी और ये 31 मार्च 18 तक कितना अरसा चल गए, यकम जनवरी 10 को खरीदा था इन्हें, नहीं, यकम जनवरी 15 को खरीदा था, 31 दिसंबर 15 तक एक साल, 31 दिसंबर 16 तक 2 साल, 31 दिसंबर 17 तक 3 साल और 31 मार्च 18 तक 3 महीने, 3 महीने मतलब 0.25 ईयर्स, तो इसका मतलब टोटल 3.25 ईयर्स ये चल चुके थे। तो अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट को डेबिट करेंगे जाने वाले एसेट की अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन से जो कि 65 है, इधर क्रेडिट कर देंगे। अब डिस्पोजल अकाउंट में कैश लिख के गेन लॉस निकालना मेरा मकसद ही नहीं है, मैं तो अब इधर आता हूं वापस। एसेट अकाउंट में 500 में से 200 माइनस हुआ, क्लोजिंग डेट पर कितना पड़ा है 300। ओपनिंग 150, 65 की डेप्रिसिएशन निकल गई, क्लोजिंग निकालने से पहले depreciation expense for the year निकाल लें। डेप्रिसिएशन एक्सपेंस कैसे निकला, निकलता है जी, on opening excluding disposal. Opening cost of all 500 थी, जाने वालों की कॉस्ट 200 थी, तो रेट लगाया तो लाइफ 10, लाइफ कितनी थी, लाइफ 10 साल थी ना, तो 10 से डिवाइड करो या 10% का तो बात तो एक ही है ना, मैंने 10 से मल्टीप्लाई कर दिया 30, ठीक है। ऑन एडिशन कोई था ही नहीं एडिशन। ऑन डिस्पोजल ये जो 200 की कॉस्ट अलग की है इसको इधर लाके डेप्रिशिएट करो, सिर्फ कितने महीने, 3 महीने, कितनी डेप्रिसिएशन आ गई 5, टोटल कितना आ गया 35। ये 35 की एंट्री आपने की, depreciation expense debit, accumulated depreciation credit, closing क्या आ गया 120, चेक कर लो बेशक, 150 जमा 35 माइनस 65 कितना आता है 120। अब इतनी मेहनत करके आपने ये 300 और 120 जो निकाला, यही मैंने आपको शॉर्टकट के तौर पे कह दिया था कि 31 दिसंबर 18 पे खड़े हो ना, बोलो, तो 31 दिसंबर 18 पे खड़े होकर सोचो कि कभी वो 4 बिल्डिंग्स हमारे पास थी ही नहीं जो डिस्पोज हो गई 18 से पहले। तो अगर वो थी ही नहीं तो इसका मतलब 500 की कॉस्ट तो 10 की है ना, हम कह रहे हैं जी 6 की निकाल दो, 4 तो थी नहीं, क्लोजिंग कितना आ गया 300। और जब ये 300 की ही बिल्डिंग्स थी तो इन्हीं 300 बिल्डिंग्स की डेप्रीसिएशन लेते हैं डिवाइड बाय 10, और इनको लेकर आना है 31 दिसंबर 18 तक, यकम जनवरी 15 से 31 दिसंबर 15 तक एक, 31 दिसंबर 16 तक 2, 31 दिसंबर तक 3, 31 दिसंबर 18 तक 4, 4 साल गुजर गए हैं, इंटू 4 किया आपने, आंसर आया 120। कैलकुलेटर पे चेक करो। तो ये शॉर्टकट लगा के 300 और 120 जो निकाला, ये लॉन्ग कट से ऐसे निकलता था, ये सारा कुछ करने के बाद, ठीक है ना। तो इतनी सी बात कही थी कि लेजर्स बना लेना, अगर बना के आते तो आज मेरे ये 15 मिनट आपके साथ जाया ना होते, ठीक है ना। आपको जस्ट मुझे ये बताना पड़ता, देखा आप क्लोजिंग में पहुंचे थे 300 और 120 पे, हालांकि हम बगैर ये सारा काम किए शॉर्टकट लगाकर भी पहुंच गए थे। तो शॉर्टकट लगा लेते हैं, अगर एक एसेट खरीदा हुआ था, एसेट खरीदे हुए थे और डिस्पोजल की डेट तक आते आते उनमें से कुछ बिक गए, तो जो बिक गए हैं ना भाई, उनकी सारी कॉस्ट एसेट अकाउंट में से क्रेडिट हो जाती है, क्लोजिंग में कुछ भी नहीं पड़ा उनका, उनकी सारी एक्यूमुलेशन, एक्यूमुलेशन अकाउंट में से डेबिट हो जाती है, क्लोजिंग में उनका कुछ भी नहीं पड़ा हुआ। तो क्लोजिंग डेट के ऊपर तो फिर वो बचे हुए एसेट्स की कॉस्ट ही पड़ी है और बचे हुए एसेट्स की ही सारी इकतीस दिसंबर अठारह तक की डेप्शन पड़ी हुई है। तो समझो कि थे ही यही। आपने नोट बनाना है, लेजर थोड़ा ही बनाना है। नोट के अंदर आपने इकतीस दिसंबर अठारह पे कॉस्ट मॉडल के हिसाब से फिगर्स बतानी है, तो भाई बस ठीक है, शॉर्टकट लगा लो, ठीक है, और सही है ना। हाँ अलग बात है कि बीच में कोई एडिशन हुआ तो थोड़ा सा और सोचना पड़े इस शॉर्टकट के अंदर। तो बहुत कॉम्प्लेक्स अगर हो, एडिशन हो रहे हैं, डिस्पोजल हो रहे हैं हर साल के अंदर, तो फिर बेशक लेजर्स बनाकर क्लोजिंग निकालो आप, मुझे कोई मसला नहीं है। लेकिन इतनी आसान कैलकुलेशन में इतने ज़्यादा काम को करके ये फिगर्स निकालना ये बेवकूफ़ी है। लेकिन ये बात लिख करके ना आना और फिर ऐसे ही मुफ्त में क्लास में समझना, ये तो नलायकी है ना, ठीक है, क्योंकि ऐसी बातों का फिर फ़ायदा कम होता है, ठीक है। उस्ताद ने तो मेरा तो काम पक्का हो गया, मेरा तो कॉन्सेप्ट और पक्का हो गया, फ़ायदा तो जिसको होना था उसको उसको हुआ नहीं, ठीक है। तो ये काम मैंने आपको बताया था कि समझो, ये मैंने कहा था समझो क्लोजिंग डेट पर ये है ही नहीं, ठीक है, समझ आइए अब। हाँ। यही यहां पर हमने किया। अब आज घर जाके बेशक इनके लेजर को बनाकर देख लेना, ठीक है। अब इनके लेजर तो इतने ज़्यादा साल के बनेंगे भी नहीं। जिस दिन शुरू किया यकम जनवरी बना के देखना तो देख लेना, यकम जनवरी 10 से 31 दिसंबर 16 तक ये दोनों लेजर बनाकर देख लेना। जो 31 दिसंबर 16 का क्लोजिंग एसेट होगा वो 80 ही होगा इंशाल्लाह, और जो प्रोडक्शन का क्लोजिंग होगा वो 28 ही होगा। चाहे जो कुछ मर्जी करते रहो अपने उसूलों के हिसाब से आप करके देख लेना, ठीक है ना। यही मैंने आपको कहा, समझो 5 कभी थे ही नहीं। जब 31 दिसंबर 18 तक आते आते 3 नहीं रहे, 2 ही पड़े हैं, तो समझो वो 3 कभी थे ही नहीं। थे ही कितने? 2। हेलो, थे ही कितने? 2। तस्वीर बनाते हो, थे ही कितने? 2। वैसे वो निकल गए आगे जी। तो 2 थे तो 2 की कॉस्ट निकाल लो, दो सौ बटा पाँच इंटू टू एटी, और इन्हीं की डेप्रिसिएशन ले लो, कितने साल की? 6 की नहीं 7 की, क्योंकि हमने ये 31 दिसंबर, हाँ थोड़ा कंफ्यूजन ये हो सकता है कि ये वर्किंग करते हुए आप यहां पर 6 ले रहे होते हैं, क्यों भाई यहां पे 31 दिसंबर 15 पे जो आना है, लेकिन नोट बनाते हुए 6 नहीं ले लेना अंधाधुन, क्योंकि यहां नोट बनाते हुए 31 दिसंबर 16 पे आपने आना होता है, ठीक है, सही है। अल्लाह सब नोट है जी, अल्लाह माफ़ करे। अब आई सिक्सटीन की जान खुद नहीं छोड़ रहे, फिर कहते हैं I S thirty six समझ नहीं आ रहा, एक बच्चा आया, मैंने फिर आज कुछ नहीं पढ़ाया, कल वाला सवाल ही दोबारा करा दिया, मैंने कहा ठीक है समझ लो अच्छे तरीके से जी। जी मूवमेंट इन समझ आ रहा है, I S I S thirty six समझ आ रहा है? चलो कोई नहीं, टाइम बड़ा हमारे पास। Movement in revaluation sir, opening balance, बेटा बातें नहीं प्लीज, अरोज बातें नहीं, during the year, transfer to retained earnings, और किस दिन का नोट बना रहे हैं? 31 दिसंबर 16 का, तो ओपनिंग होगा यकम जनवरी 16, इसी दिन खड़े होकर सोच लेंगे इसको, कभी नहीं कभी नहीं, एक साल पीछे जाओगे और क्लोजिंग डेट पे 31 दिसंबर 15 पे लेके जाना है खुद को आपने, इसके लिए भी ये भी एहतियात ज़रूरी है, इसके लिए भी ऐसा ही करना है। यकम जनवरी 16 की बजाय 31 दिसंबर 15 पे जाना है और जाके देखना है कि 31 दिसंबर 15 पर रीवैल्यूएशन सरप्लस कितना पड़ा था, 0। तो ओपनिंग कितना है? 0। अरोज ड्यूरिंग the year कितना हुआ? 340, ठीक है। तो 0 ओपनिंग है, और अरोज 340। ट्रांसफर के लिए आपको क्या बताया था, ये तीनों ही ट्रांसफर की एंट्रीज हो रही हैं मुख्तलिफ टाइम पे। चार की एंट्री भी वही है, revaluation surplus debit retained earnings credit. 200 की एंट्री भी ये सामने हुई पड़ी है, वही है, revaluation surplus debit retained earnings credit. और ट्वें-, ये 10 की भी एंट्री वही है, revaluation surplus debit retained earnings credit. तो 214 सारे का सारा ही ट्रांसफर हुआ है रिटेन्ड अर्निंग्स में, तो इकट्ठा ही लिख दो यहाँ पे 214। क्लोजिंग बता दो 126, 126 आपके वर्किंग से मैच करेगा। भाई कह रहे हैं 86, अच्छा माफ़ कर दें भाई को जी। अगर किसी ने देखना है कि क्या चीज़ चेंज हुई थी तो इसकी पिक्चर ले सकते हैं। वर्किंग तो पहले ही आपके पास है ना, वर्किंग तो वैसे ही है, चलो इसी की बनाओ तस्वीर पे। नीचे सिर्फ रीवैल्यूएशन मॉडल लिखा हुआ है और लाइफ शाइफ लिखी हुई है, छोड़ो उसको क्या करना है। पीपी का नोट है, ज़रा जूम इन हो गया जी, आप खींच सकते हैं, इसकी खींच सकते हैं, क्योंकि ये आप लोगों ने होमवर्क किया हुआ है। दिल तोड़ दिया आपसे आप लोगों ने, यकीन मानो गला दुख जाता है जोर लगा लगा के। आप लोग जो है वो एच टू ओ भी किसी ने नहीं रखा हुआ। ओह मेरी तो टी भी एच टू ओ बन गई है यार, किसी को बुला के घर, चलो क्लास के बाद ही पी लेता हूँ, वैसे है अभी टाइम, किसी को बुला के पिला दें। इन्होंने मेरा दिमाग जो है ना वो घुमा दिया आज काम ना करके। चेक की हुई है, मुझे याद ही आया कि मैंने ये तकरीबन पौना घंटा पहले भिजवाई थी। हम्म, नहीं था उस वक्त। नसीर माजरत यार, इसमें ना एक जोशांदा अगर मिल जाए तो डाल दो, ना मिले तो खैर। जी चलें आगे अगर आप लोगों की इजाज़त हो तो। ये भी बाद में नसीर ऊपर आके ऊपर कर दीजिएगा इसको, एसी को आके वापस। अच्छा जी, वादा करें मेरे साथ कि आप घर जाके वो लेजर्स बनाएंगे और इस सवाल के भी लेजर्स बनाएंगे, सिर्फ इसलिए कि हमें यह तसल्ली हो जाए कि had there be no revaluation वाले सवाल में नोट शॉर्टकट से तो बनाना ही है, अगर कभी कॉम्प्लेक्स हो जाए सवाल और फंस जाएं तो लेजर्स वाला ऑप्शन स्टिल अवेलेबल है। ये वादा अगर करते हो तो ये तस्वीर भी बना लो। फिर कुछ बेशरम बना रहे हैं, जब खुद ही करना है तो फिर क्या जरूरत है। अच्छा जी, लेकिन उस्ताद तो ऐसे ही होता है बेचारा, क्या करे, तो चलो यार उन्होंने नहीं किया, चलो यार उन करा दी, नहीं नहीं दे।
चलाकियां ना कराया करो। पेज 447 ओपन करें। बातें मत करें यार, बातें यार, एक तो तुम काम नहीं करके आए, ऊपर से बेशर्मी की इंतहा है कि तुम बातें कर रहे हो। जजाक अल्लाह, ये वापस आ गया कारतूस। अच्छा जी, अ, page 447, revaluation under reducing balance method. I ने नहीं डिस्कस किया हुआ, लेकिन कोई इतना फर्क नहीं है। सारी एंट्रीज वैसी, सारी वर्किंग्स वैसी, सारे उसूल वैसे, सिर्फ डेप्रीसिएशन एक्सपेंस की कैलकुलेशन का ही फ़र्क है। तो एक छोटी सी एग्जांपल कर लेते हैं एहतियातन, 10 मिनट नहीं लग रहे, काम हो जाना है। सवाल पढ़ें। A plant was four, page 447, मैंने यहाँ सामने नजर भी आ रहा है, अल्लाह हिदायत दे तो यहाँ देख लें। पूछने लगे थे कुछ बच्चे, पेज नंबर बता दें सर, मुझे पता है पूछने लगे थे ना, आप माने जी। Page 447, A plant was purchased on यकम जुलाई 14। हाइब्रिड वालों समझ आ रही है तुम लोगों को? हाइब्रिड में भी कोई आज लेजर बना के नहीं लाया। दूसरी क्लास के हाइब्रिड में 5-6 बच्चों ने बनाए हुए थे और फिजिकल में 5-6 ने बनाए हुए थे। आपकी क्लास ने तो हद कर दी, एक बच्चे ने इधर और उधर एक भी नहीं। क्या करें आप, अगली बार की तैयारी करें फिर दोबारा इस क्लास में बैठने की, और क्या करें? ऐसे करेंगे तो भाई सीधी सी। और देखो भाई मैंने बताया कोई गिदड़ सिंह ही नहीं है मेरे पास या किसी के भी पास कि जो कहेगा ये पकड़ो जेब में रख के चले जाना, पर्चा देने हैं, इंशाल्लाह पास हो जाएगा। इंशाल्लाह तो पास हो सकता है अल्लाह चाहे तो। तो बहरहाल आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा पास करने के लिए, वरना नहीं होगा पास, ठीक है ना। ये का-, कागज़ पे लिखवा लो मुझसे, अगर ऐसे पढ़ेंगे तो पास नहीं होंगे, मैं साइन कर दूंगा, साथ इंशाल्लाह भी लिख दूंगा। पढ़ना शुरू कर देंगे तो पास हो जाएंगे इंशाल्लाह, ठीक है। A plant was purchased on यकम जुलाई 14, एक तो ये 30 जून वाला सवाल है, ज़रा ध्यान से। For 500 million, it had an estimated useful life of 8 साल with residual value of 1 million. Initially it was decided to depreciate this plant at 54% on reducing balance. जिंदगी में पहली बार आप लोगों की रीवैल्यूएशन की जिंदगी, मेरी जिंदगी में तो पहले आ चुका था ये सवाल, आप लोगों की जिंदगियों में रीवैल्यूएशन की जिंदगियों में पहली बार ऐसा हुआ है, आज से पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था, ठीक है। तो ज़रा मुझे रिवाइज करवा दें कि अगर रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड हो तो पटाखा याद है, पटाखा बनाया था, क्या पटाखा था जी, ऐसे करके वो बनाया था पटाखा, ऐसे करके। अगर रीवैल्यूएशन मेथड हो तो एक चीज़ क्या करो, रेट ज़रूरी है, पहली बात है रेट ज़रूरी है, और रेट अप्लाई होता है ऑन बुक वैल्यू, ठीक है। और दूसरी बात रेजिडुअल वैल्यू को इग्नोर करते हैं, ठीक है जी। और तीसरी बात, if rate is not given, if rate is जो ज़रूरी है, ठीक है, not given, चुच चुच मत करो, भाईजान अपने लेक्चर भी लेने पड़ते हैं, क्या बताऊं आपको, सब कुछ ही गया। अच्छा ज़रा पॉज करिएगा जी। मैं ये अर्ज कर रहा था कि रीवैल्यू, ये डेप्रिसिएशन मेथड अगर रिड्यूसिंग बैलेंस हो तो आपने रेट को अप्लाई करना है हर साल बुक वैल्यू में। वो अलग बात है कि पहले साल में बुक वैल्यू होती नहीं है तो कॉस्ट पे लग जाता है। दूसरा, रेजिडुअल वैल्यू को इग्नोर करते हैं वाइल कैलकुलेटिंग डेप्रीसिएशन, ठीक है ना। और तीसरा, अगर रेट ना गिवन हो तो it is calculated by using this, this formula, ठीक है। और वो फॉर्मूला होता था one minus nth root S over C, जिसमें एन होता था यूजफुल लाइफ, जो कि हमारे सवाल के अंदर गिवन है आठ साल। ये जरा मैंने कहा चेक कर लेना, उन्होंने चौवन फीसद सही भी निकाला है कि नहीं। अच्छा, और रेजिडुअल वैल्यू वन गिवन है और कॉस्ट फाइव हंड्रेड गिवन है, तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करो, आंसर क्या आता है? फिफ्टी फोर परसेंट। सही किया हुआ उन्होंने, बड़ी मेहरबानी। ठीक है जी, सही है और सही है, ओके, फिफ्टी फोर परसेंट ये उन्होंने निकाला हुआ था, तो मैंने ऐसे रिवाइज कराया ज़रा। अच्छा, इसमें ना रिवाइज भी कराया और साथ में एक अहम बात आपको ये भी बतानी थी कि देखें ये फार्मूला के अंदर ना रेजिडुअल वैल्यू, ये फार्मूला के अंदर हर चीज़ का होना ही ज़रूरी है। अब मिसाल के तौर पे आपका सवाल हो और उसके अंदर ये मिसिंग हो, क्या चीज़, रेजिडुअल वैल्यू मिसिंग हो, तो ऐसी सूरत में आप अगर उसको जीरो ले लोगे ना तो इस फार्मूला के अंदर जीरो पड़ने से मैथ एरर आ जाएगा, आपका रेट नहीं निकलेगा। तो इसलिए अगर रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड का सवाल हो, रेट मिसिंग हो, फार्मूला से निकालना हो, रेजिडुअल वैल्यू जीरो हो या ना हो, दोनों सूरतों में उसको क्या ले लेना, वन ले लेना, ठीक है। लेकिन यहाँ पे तो उन्होंने वन दी ही हुई थी, ठीक है। तो ये बहरहाल थोड़ी सी हमने रिवाइजियन की, ठीक है जी। Okay, it was initially it was decided to depreciate this plant 54 reducing balance. It was revalued as follows. यकम जुलाई चौदह खरीदा, तीस जून पंद्रह आया, तीस जून सोलह आया, दो साल चलता रहा, रिवैल्यू नहीं हुआ। तीसरे साल के पहले दिन यकम जुलाई सोलह को रिवैल्यू हुआ, फिर तीस जून सत्रह आया, फिर तीस जून अठारह आया, नहीं रिवैल्यू हुआ। फिर यकम जुलाई अठारह तीसरे साल का पहला दिन आया, यानी दो दो साल बाद रिवैल्यूएशन हो रही है ना, ठीक है, तो ये फिर हो गया रिवैल्यू। जो जनरल एंट्रीज चाहिए जी तीस जून दो हज़ार उन्नीस वाले साल की सिर्फ। लेकिन मसला क्या है, मसला क्या है, वर्किंग जंप कर, जंप कर सकते हैं ना, दो दो साल का जंप कर सकते हैं, दो दो साल का, दो दो साल का तो कर सकते हैं। अच्छा, रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड है, दो इंच का भी जंप नहीं कर सकते, ठीक है ना। हाँ, हर साल को हमें हाँ तो डिटेल्ड वर्किंग करनी पड़ेगी। यकम जुलाई चौदह से वर्किंग शुरू करेंगे, इकतीस दिसंबर, तीस जून उन्नीस तक लाएंगे। शुरू करें, मैं जरा चाय पी के खुद ही बनाता हूं उस बोर्ड की उस तरफ, ठीक है। अच्छा मेरी बात सुने, चाय जरा गर्म है, पहले मैं ही बना देता हूं, नहीं ट्राई करें, शाबाश जी, नहीं नहीं ट्राई करें, मेरा दिल कर रहा है कि आप ट्राई करें, लेकिन अगर, अगर आप दो से तीन मिनट में कर लेना, चाय तो अभी गर्म है, मुझे पता है फिर ठंडी होनी है, छोड़ें इसको, आप, आप छोड़ें, आप इसकी बात करें। कोई दो से तीन मिनट में अगर आप कर देना ये वर्किंग, कसम से दिल गार्डन गार्डन हो जाए मेरा।
क्यों तो क्यों तंग करते हैं, क्यों सताते हैं मुझे? जिसने उस्ताद को सताया उसने रिक्शा चलाया। उस रिक्शे के पीछे लिखा होगा आप लोगों ने, सवारी लब्बे न लब्बे, स्पीड एक सौ नब्बे। ये मेरे उस्ताद की दुआ है। मत सताया करो, मत दिल जलाया करो मेरा। पढ़ लिया करो ना यार, पढ़ लिया, बस पढ़ लोगे मैं राजी, कसम। पढ़ना नहीं जी मैं तो पता है बेटा, पता है मुझे। तुसी अपना वर्किंग करो सारे। चाय का घूंट भरते ही थोड़ा सा ना रिलैक्स हुए मेरे नर्व्स, पिछली क्लास से टेंशन, उन्होंने भी दिमाग ही खराब किया था। क्यों करते हो वैसे ऐसा, क्यों करते हो? क्या अच्छा लगता है आप लोगों को? अम्मा अब्बा घर में तंग, कॉलेज में उस्ताद तंग, क्या बनेगा तुम लोगों का? भाई ये जबान से लिख रहे हैं, दिखाओ जरा, लिख के दिखाओ जबान से, जबान से लिख के दिखाओ मुझे, लिखो जल्दी करें। आपकी ही क्लास में से किसी एक बच्चे ने मुझे कहा है कि मुझे इंपेयरमेंट समझ नहीं आ रही, इसलिए मैंने डाइवो वाले सवाल के दोनों बसेस को आपकी क्लास में दोबारा सॉल्व करना है। मुझे नहीं पता, बस मैंने दोबारा सॉल्व करना है, ठीक है, कोई बात नहीं, खैर है। कल इंशाल्लाह हम टेस्ट वाला सवाल कर रहे होंगे जिसमें नोट बनाएंगे इंपेयरमेंट के साथ मिक्स वाला, और फिर परसों I S thirty six का पूरा लेक्चर एक लगा के खत्म कर देंगे। I S सोलह को चलने देंगे, तीसरा टॉपिक शुरू कर लेंगे, कोई नहीं मसला। तो तेरी शेरी एक एक चीज, अब देखो ना आज हमने रिवैल्यूएशन कर ली रिड्यूसिंग की, ऐसे एक एक चीज बस। भाई दो मिनट हो गए हैं ऊपर, बल्कि तीन भी हो गए हैं। मुझे पता है आप सही करेंगे इंशाअल्लाह। एक बात तो बताओ मुझे, कॉस्ट माइनस रेजिडुअल वैल्यू करोगे ना? पहले साल रेट लगेगा पांच सौ पे, दूसरे साल रेट फिर पांच सौ पे लगेगा ना? अच्छा अच्छा, तीसरे साल के पहले दिन जब रीवैल्यूएशन हो जाएगी तो तीसरे साल के आखिरी दिन डेप्शन निकालते हुए यही चौवन चौवन परसेंट ही इस्तेमाल करोगे ना? हम्म, ये तीसरी बात पे जरा कुछ बच्चे अड़ गए, बाकी दो बातें सही थी। तो ये भी सुन लो, रिमेनिंग लाइफ निकालते हैं रीवैल्यूएशन के दिन, रीवैल्यूएशन के दिन रिमेनिंग लाइफ निकालते हैं। अगर रिमेनिंग लाइफ निकालनी है तो लाइफ बदल जाएगी, इस रेट में लाइफ यूज होती है, अगर बदल जाएगी तो इसका मतलब रेट भी बदल जाएगा। तो वो जो आप ऐसे हाथों पे गिनती करके रिमेनिंग लाइफ निकालते थे ना, जरा रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड में थोड़ा सा आपको थोड़ा सा मेहनत करके रेट निकालना पड़ेगा दोबारा। हिम्मत करो, हिम्मत करो, क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, आधा सफा जाया होगा, छह महीने बचेंगे, हिम्मत किया करो।
हाइब्रिड वालों किसी ने किसी ने कर ली हो वर्किंग मुकम्मल? कोई एक बच्चा भी नहीं है। फिजिकल में कोई एक बच्चा भी नहीं है। ऑनलाइन वाले बैठे घर पे, उन्होंने पॉज करके कर लिया तो उन्होंने कर लिया। पॉज बूज नहीं करते सर, हम तो टू एक्स पे लेक्चर सुनते हैं। मैं वैसे इतनी छोटी सी वर्किंग कोई एक बच्चा नहीं कर सका अभी तक। मैंने माना जिंदगी में पहली बार ये सवाल आपके सामने आया, लेकिन आप कोई लाइन के बैगर्स थोड़े ही हैं कि जो सिखाया हुआ है सिर्फ वही करते हैं। मार्कर यार और कोई नहीं है मेरे पास। नहीं ये तो ब्लू है, मतलब ब्लैक चाहिए मुझे। हाँ, मिल गया मिल गया मिल गया मिल गया। ये मार्कर मेरे मार्कर, मुझे लगा आप लोगों की ज्योमेट्री है जी, ये मैं करने नहीं लगा। अच्छा जी, शुरू करते हैं सवाल। पहली वर्किंग वही डेट, कुछ भी नहीं बदलने वाला। आप लोगों ने पढ़ना शुरू नहीं करना तो कुछ आपकी किस्मत नहीं बदल जी। डिस्क्रिप्शन, उसके बाद प्लांट है, पौधा, revaluation, surplus, profit and loss. Okay, तो यकम जुलाई कब खरीदा भाई? आप बस कर दें नोट करना। अब सबके हाथ में सिर्फ कैलकुलेटर हो, ball points are not allowed, ठीक है? फिर एक ही बार नोट कर लेना ना आप, ठीक है? अब सब समझो जी। यकम जुलाई चौदह पे कितने का एसेट खरीदा? पाँच सौ का। तीस जून दो हजार चौदह, सॉरी पंद्रह आया, तो ईयर एंड पर डेप्रिसिएशन करनी है। रेजिडुअल वैल्यू क्योंकि गिवन है इसलिए उसको माइनस नहीं करेंगे। क्यों? क्यों? रिड्यूसिंग बैलेंस वो वाहिद मेथड है जिसमें डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करते हुए अगर रेजिडुअल वैल्यू गिवन भी हो तो इग्नोर करते हैं, वरना सारे मेथड्स में जो दो पढ़ा दिए अभी तक या जो तीसरा भी रहता है, स्ट्रेट लाइन मेथड हो, आउटपुट मेथड हो या sum of years digit method हो, इन तीनों मेथड्स में एक रहता है अभी सम ऑफ ईयर्स डिजिट, वो ऐसे दो चार मिनट की एग्जांपल है, किसी वक्त भी हो जाएगी, ठीक है ना, आखिरी क्लास में भी हो सकती है, कोई मसला नहीं, कभी यूज तो होता नहीं है वो, बहरहाल एमसीक्यू में ना आ जाए, बहरहाल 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 ये तीनों मेथड्स में cost minus residual value is a must. सिर्फ एक रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड है जिसमें डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करते हुए आपने अगर रेजिडुअल वैल्यू सवाल में गिवन भी हो तो क्या करनी है, इग्नोर, ठीक है। तो पाँच सौ Into fifty four percent, two seventy, book value two thirty, ठीक है। उसके बाद तीस जून सोलह भी आ गया भाई, वो यकम जुलाई सोलह है, वो सत्रह वाले साल का पहला दिन है जो यकम जुलाई सोलह को शुरू होकर तीस जून सत्रह पे खत्म होना है, ठीक है। तो किस किस ने इस साल में गड़बड़ की? साल के अंदर गड़बड़ नहीं करनी, तीस जून पे साल चला जाए ना, आधा कॉन्फिडेंस तो वहां पे लूज हो जाता है, पता नहीं क्यों, ठीक है। देखा नहीं ना कभी, कम कम देखा, खैर टैक्स पढ़ रहे हैं आप तो। तो तीस जून सोलह पर डेप्रिशिएट करना है तो वही पांच सौ पकड़ोगे नहीं। रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड में सब्सिक्वेंट ईयर्स में बुक, बुक वैल्यू पर रेट लगता है, पहले साल में बुक वैल्यू होती नहीं है ना, इसलिए कॉस्ट पे लगा देते हैं। बहरहाल अब इंटू फिफ्टी फोर परसेंट वन twenty, आखिरी लाइन में बैठे हुए बच्चों ये नजर आ रहा है जो लिखा हुआ है, नजर आ रहा है? अच्छा जी, वन ट्वेंटी फोर माइनस किया तो वन जीरो सिक्स, ये क्या आ गया जी, बुक वैल्यू, ठीक है। अब ये तीस जून सोलह या यकम जुलाई सोलह अगले साल का पहला दिन भी है, और इस दिन क्या हुआ, it was revalued on यकम जुलाई सोलह और रीवैल्यू होकर कहां चला गया, नब्बे पे। तो क्या उसूल है जी, वह अपने उसूल नहीं छोड़ने, ठीक है। आज भी वही वर्किंग के अंदर एक लाइन, तो यकम जुलाई सोलह पर एक लाइन खाली छोड़कर आपने रीवैल्यूड अमाउंट लिख लेनी है। रीवैल्यूड अमाउंट कितनी है जी, नाइन्टी। तो एक सौ छह से, ओहो, यानी पहली ही दफा क्या आ गया, ऐसा सवाल भी किया हुआ है ना एक दफा कि पहली ही बार क्या आ गया, लॉस, तो कोई मसला नहीं आ सकता है, ठीक है। अगर लॉस आ जाए, वो ऊपर देखेगा कोई सरप्लस नजर नहीं आएगा, तो सारे का सारा प्रॉफिट एंड लॉस में चला जाएगा। ये सब सवाल पहले किया हुआ है हमने, ठीक है। नजर आ रहा है एंड वालों? मुझे एक तो यार ये बड़ी टेंशन रहती है, आप लोग ना जरा बता दिया करें क्लास के बाद। अच्छा जी, नजर आ रहा है, गुजारा हो रहा है? अच्छा, हाइब्रिड वालों की टेंशन नहीं है उनको ना, वो उनको सही नजर आता है, ठीक है जी, उनको एच डी नजर आता है, आपको अपनी आंख वाला नॉर्मल नजर आता है। अच्छा ओके जी, तो क्या आ गया जी रीवैल्यूएशन पर लॉस। ये आखिरी ना दो रोज की जरा मुझे टेंशन होती है, तो ना नजर आए ना तो आप हाइब्रिड में भी जा सकते हैं, शिफ्ट करना चाहें तो थोड़ा रश भी कम हो सकता है फिजिकल का। ओके, रीवैल्यूएशन पर लॉस आ गया, जिसको आप लॉस कहते हैं। अब तीस जून सत्रह आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? आएगा। तीस जून सत्रह पर डेप्रीसिएशन करनी है, डेप्रीसिएशन के लिए दो सौ तीस को पकड़ोगे नहीं, नब्बे को लेना है, लेकिन डेप्रीशिएट करने के लिए जो रेट चाहिए वो नहीं है, वो नहीं है, तो वो निकाल लेते हैं, वो निकलेगा वर्किंग अब टू कर लो, ठीक है, वर्किंग टू।
Rate one minus nth root S over C, लेकिन अब एन जो है वो रिमेनिंग लाइफ को लेना पड़ेगा, ठीक है। अब रिमेनिंग लाइफ किसने निकालनी है? वही उसूल, लास्ट रीवैल्यूएशन के दिन खड़े होकर, रीवैल्यूएशन के दिन खड़े होकर। तो यकम जुलाई चौदह को एसेट खरीदा, तो यकम जुलाई पंद्रह और यकम जुलाई सोलह, कितने साल गुजर गए? दो साल गुजर गए। टोटल लाइफ कितनी थी सवाल में गिवन थी? आठ साल में से दो साल निकाल दें तो छह साल रिमेनिंग लाइफ। रेजिडुअल वैल्यू के बारे में खामोश है तो वन ही, और कॉस्ट की बजाय ये नाइन्टी यूज हो जाएगा, ठीक है। कितना आ गया? हंड्रेड से मल्टीप्लाई तो करने दो, into one hundred, answer is fifty two point fifty three कर लें। पिछली क्लास में मैंने दो डेसिमल यूज किए, इसमें मैंने कहा चलो छोड़ो क्या जरूरत है, ठीक है ना। समझ, असल तो समझाना मकसूद है, ठीक है। अच्छा, तो fifty three percent, fifty three percent ये आपने एसेट के साथ जो किया, सरप्लस हो चाहे लॉस हो, उसके साथ भी ऐसा ही करना है, उसूल सारे वही रखने हैं, ठीक है। अब बातें आसान थी, जबानी भी बता देता, लेकिन एक सवाल गुजर जाए ना आपके सामने से तो फिर आप कॉन्फिडेंट हो जाते हैं, हाँ यार कुछ नहीं है इसमें भी, कुछ नहीं, सिर्फ डेप्रिसिएशन मेथड का ही मसला है, ठीक है। तो सोलह इंटू ये भी फिफ्टी थ्री परसेंट जी, फोर्टी एट और नाइन, एट या nine, eight point four eight है तो एट पॉइंट फाइव हो जाएगा, एट पॉइंट फोर एट ये कट के एट पॉइंट फाइव हो जाएगा और ये फिर पूरा ही कट के नाइन हो जाएगा, ठीक है, सही कह रहे हैं, राउंडिंग। अच्छा जी, बहरहाल खैर है कोई नहीं जी। नाइन प्लस आ गया, बुक वैल्यू फोर्टी टू और नेगेटिव सेवन, तीस जून दो हजार सत्रह। फिर भाई यकम जुलाई अठारह पे रीवैल्यू कर दें? नहीं, अभी यकम जुलाई अठारह पे पहुंचा नहीं है, यानी ये तो तीस जून अठारह के बाद आना है, तो अभी एक साल और डेप्रिशिएट होगा। तो तीस जून दो हजार अठारह पर डेप्रिसिएशन लेनी है तो नब्बे को पकड़ेंगे, रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड है, फोर्टी टू पर रेट लगेगा फिफ्टी थ्री परसेंट और सिक्सटीन पर ना सेवन पर, उसूल सेम रखना है, ठीक है, सेवन पर फिफ्टी थ्री परसेंट। जी बोलिएगा, ट्वेंटी टू और प्लस फोर, ट्वेंटी और नेगेटिव थ्री, ठीक है जी। ये तीस जून अठारह की बुक वैल्यू है, या उन्नीस वाले साल के पहले दिन पे भी यही ला सकते हैं, यकम जुलाई अठारह की भी है, जिस दिन ये एसेट क्या हो रहा है, ठीक है। तो भाई वर्किंग में क्या करेंगे, एक लाइन खाली छोड़ेंगे और लिखेंगे रीवैल्यूड अमाउंट, जितनी है जी रीवैल्यूड अमाउंट फिफ्टी, तो पचास की रीवैल्यूड अमाउंट आ गई, तो बीस से एसेट उठकर पचास पे गया तो तीस का रीवैल्यूएशन मुबारक, हाँ सरप्लस आ गया।
जी, पहले इसने जाके तीस, तीन के लॉस को रिवर्स कर दिया, बाकी ट्वेंटी सेवन का revaluation surplus arose during the year हो गया।
जो सरप्लस आएगा वो भी लॉस को खाएगा।
पहले भी ऐसा ही होता है, सरप्लस आता तो लॉस को खाता, ऐसे ही होता था, बस फर्क यह है कि इस सवाल में पहले दिन ही लॉस आ गया, वरना ऐसे सवाल हमने किए हैं, तीन तीन रिवैल्यूएशन वाले सवाल में क्या होता था, एक बार सरप्लस आता था, अगला लॉस आता था, वो सरप्लस को खाता था और बाकी लॉस प्रॉफिट लॉस में जाता था, फिर अगले साल सरप्लस आता था तो वो बाकी बचे हुए लॉस को खाता था और फिर सरप्लस जाता था, ऐसे ही होता है हमेशा। नया कुछ भी नहीं है सिवाय इसके, सिवाय इसके, ठीक है, सही है जी। चलें आगे। अब 19 के साल की एंट्रीज मांगी है ना, वर्किंग करना मजबूरी थी डिटेल से, लेकिन हमें चाहिए सिर्फ एक साल की ही एंट्रीज थी, तो इकतीस सॉरी तीस जून 19 आएगा। डेप्रिसिएशन के लिए आप 42 को पकड़ेंगे, 50 को पकड़ेंगे, लेकिन आपको जो रेट चाहिए वो अवेलेबल नहीं है, दोबारा कैलकुलेट कर लो। दोबारा मजबूरी है क्योंकि रीवैल्यूएशन के दिन खड़े होकर रिमेनिंग लाइफ निकालनी है, तो फिर वो तो एस्टीमेट की तरह से चेंज की तरह से, एस्टीमेट चेंज है नहीं, मैंने मना किया, ठीक है ना, लेकिन उस तरह से रीवैल्यूड अमाउंट को रिमेनिंग लाइफ में निकालना होता है ना, डेप्रिशिएट करना होता है स्ट्रेट लाइन में, तो यहाँ पे रेट लगा निकालना है, तो उसके अंदर चूंकि लाइफ ने बदलना है तो रेट ने बदलना है, तो दोबारा हमें ये रेट कैलकुलेट करना पड़ेगा, ठीक है ना। चेंज एस्टीमेट के सवालों में भी ऐसे ही करके देखा था हमने, ठीक है। वर्किंग नंबर थ्री, अब रेट दोबारा कैलकुलेट हो रहा है, वन माइनस, अब रिमेनिंग लाइफ किस दिन निकालोगे, यकम जनवरी अठारह पे, यकम जनवरी चौदह से पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, कितने साल गुजर गए, चार, टोटल लाइफ कितनी थी, आठ, गुजर गए कितने, चार, रिमेनिंग कितने, चार। वन के बारे में खामोश तो आज भी one, revalued amount into hundred कितना आ गया जी, सिक्सटी टू परसेंट, ठीक है, सही है। तेरा मुंह क्यों खुला हुआ है, यहां पे क्यों निकाला ये समझ आता था, फिर वही बात होगी मुझे क्यों निकाला, यहां पे क्यों रेट निकाला था दोबारा, एक मिनट ना, जिससे पूछा जाए उसे जवाब देने दिया करो। यहां पे रेट दोबारा क्यों निकाला था तिरपन, जब चौवन चल ही रहा था तो, तो रिवैल्यूएशन हुई थी तो क्या हुआ था, रेट कैसे चेंज हुआ था, लाइफ चेंज हुई थी, ठीक है। पहले ओरिजिनल लाइफ आठ साल थी जिससे चौवन परसेंट निकला था, रीवैल्यू दो साल बाद हुआ, तो अब रिमेनिंग लाइफ निकाल के यूज करनी होती है डेप्शन में, बोलो स्ट्रेट लाइन में जो करते थे रिड्यूसिंग बैलेंस में वही रेट निकाल के करना है, तो रेट निकालने के लिए पहले आठ यूज हुआ था, अब छह यूज हो गया, तो यहां पे हमने छह यूज करके ये रेट निकाल लिया। अब ये दूसरी रिवैल्यूएशन में तो वही हो रहा है, जब दूसरी बार रिवैल्यूएशन होगी तो फिर रिमेनिंग लाइफ निकालनी है कि नहीं निकालनी, जब निकालनी है तो वो पुराना छह अब इररेलेवेंट हो गया, अब चार आ गया, तो जब चार यूज हो गया तो रेट ने फिर बदलना है, ठीक है। क्या पहले तुम्हें ये लग रहा था कि वो वही वाला रेट आगे चल पड़ा है? हम्म, हम्म, होश कर ले जी। सिक्सटी टू, सिक्सटी टू पॉइंट कितने हैं?
थ्री थ्री है।
अच्छा खैर है, जिसका दिल करे वो सिक्सटी फोर लिख ले, बस चुप करो बस। अच्छा मुझे लगा शायद वो सिक्सटी थ्री और फोर की लड़ाई है, सिक्सटी टू परसेंट। पता नहीं इन बातों, मुंशी है ना बेचारे असल में, फाजल मुंशी नहीं ना हुए अभी।
जी, लेकिन 27 के साथ भी यही हशर कर दीजिएगा। अभी तक राउंडिंग के मसाइल में फंसे हुए ये लोग, पता नहीं कौन लोग हैं ये, पता नहीं कौन लोग हैं। घर वाले तो को चलो छोड़ो, माफी। जी स्टूडेंट, सवाल है कोई? अभी तक देखिएगा, हमें एंट्री जो करनी है वो सिर्फ 19 के साल की करनी थी, पर वर्किंग करनी जो है वो जरूरी थी। इस बात पे भी हंस रहे हैं आप, <laughs> कमाल है आप लोगों की। जी अच्छा जी, अब एंट्रीज हैं फॉर द ईयर एंडेड, सिर्फ रिक्वायर्ड एंट्रीज हैं, जर्नल एंट्रीज मांगी गई हैं फॉर द ईयर एंडेड 30 जून 19। यकम जुलाई 18 साल के पहले ही दिन क्या हो रहा है, रीवैल्यूएशन हो रही है, तो पहली एंट्री ट्रांसफर की करनी है। ट्रांसफर की एंट्री क्या होती है? Revaluation, sorry accumulated depreciation debit. अब वो एंट्रीज आज नहीं है जिनको देख के आप काम चला लेते थे, ठीक है, वो लेजर नहीं है जिसमें ओपनिंग, तो इसीलिए यहां से तैयारी कराई थी, ठीक है ना। आप खड़े हो इस दिन यकम जनवरी, यकम जुलाई 18 पे, इससे ऊपर देखो पहले ये एसेट कभी रीवैल्यू हुआ? अगर ये यहां रीवैल्यू ना हुआ था ना तो ये इतने अरसे की डेप्रिसिएशन अक्यूमुलेट हुई पड़ी होती, इसे ट्रांसफर करते, ठीक है, सही है। लेकिन चूं नका ये रीवैल्यूएशन हुई है, चना नचा, इन दोनों वक्तों के दरमियान जितनी डेप्रिसिएशन एक्यूमुलेट हुई है वो अब ट्रांसफर होगी। तो वो है जनाब दो दफा नजर आ रही, एक 48 और एक 22, ठीक है, 70, ठीक है। तो अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन 48 प्लस 22, 70 से ये डेबिट और प्लांट 70 से क्रेडिट, ठीक हो गया। और दूसरी एंट्री सरप्लस, सरप्लस की एंट्री, अब एंट्री शुरू हो गई अपनी, अब नजर आएंगी, पहली एंट्री नजर नहीं आती वर्किंग, बाकी नजर आती हैं जी। ये एसेट डेबिट रीवैल्यूएशन, यार प्लीज बोलना इस तरफ मुंह हो तो ना जारी रखा करें प्लीज जी। एसेट डेबिट रीवैल्यूएशन, आप पता है क्या चाहते हैं, प्यार मोहब्बत से हंस खेल को पढ़ाना बंद कर दिया जाए और खिंच के रखा जाए, रखा जा सकता है, मर्जी आपकी है जी। एसेट डेबिट सरप्लस क्रेडिट और प्रॉफिट एंड लॉस क्रेडिट, ये जर्नल एंट्री है यकम जुलाई 18 पर सरप्लस रिकॉर्ड करने की। एसेट डेबिट कितने से, 35 से, 30 से, एसेट डेबिट 30 से, नेक्स्ट रीवैल्यूएशन सरप्लस। अब जनरल एंट्रीज रिक्वायर्ड हो ना तो एक्ट डेप वहां पे नहीं करना, आर सरप्लस नहीं करना। अगर रिक्वायरमेंट जनरल एंट्री हो तो कोई एब्रीविएशन पर्चे में यूज ना करके आना। अच्छा बता रहा हूं मैं जी। रीवैल्यूएशन सरप्लस क्रेडिट 27 से और profit and loss account credit. अच्छा ये तीन पहले लिखा था और ये बैलेंसिंग जो अरोज ड्यूरिंग द ईयर हुआ है ये निकाला था हमने, ठीक है, डन। दो एंट्रीज हो गई, ओके। तीसरी entry depreciation expense debit accumulated depreciation credit 31 से। चौथी entry revaluation surplus debit retained earnings credit 17 से, ठीक है। तो 30 जून 19 depreciation expense debit accumulated depreciation credit 31 से, और दूसरी entry revaluation surplus debit retained earnings credit 17। Picture ले लें, ये रिक्वायरमेंट थी, बस वर्किंग यूज हुई है सिर्फ। चाय पी ली मैंने। तो प्रैक्टिस क्वेश्चन में क्वेश्चन है तो वो कल आप डिस्कस करेंगे ना, अभी मैंने ये क्वेश्चन करवाना है। जनरल एंट्रीज क्या आप, आपके सामने लिखनी, मिटा रहा हूं। ये जनरल एंट्रीज भी अगर आपने देख कर लिखनी है तो फिर मैं जंगलों को निकल जाऊं या आप। ये एंट्रीज भी अगर आप लोगों ने देख के अभी लिखनी है तो तुमने पढ़ना छोड़ दिया, तुम्हें लग रहा था कहीं पहली बार पास ना हो जाऊं, रोज इतना पढ़ता रहा तो पास हो गया तो क्या होगा, लोग क्या कहेंगे। डाइवो बसेस में बस 2 की बात करता हूं मैं पहले। देखिए डेप्रीसिएशन एसेट खरीदा, इस्तेमाल होना शुरू हो गया, हर साल करनी है, कोई इंडिकेटर की जरूरत नहीं है डेप्रिसिएशन के लिए। डेप्रिसिएशन की एंट्री हर साल करनी है, डेप्रिशिएट एसेट होता रहता है, हर साल डेप्रिसिएशन करनी होती है। इंपेयरमेंट के लिए हर साल इंपेयरमेंट हमने नहीं करनी होती। इंपेयरमेंट के लिए जरूरी क्या है कि कोई इंडिकेटर आए, और फिर इंडिकेटर आने पर भी जरूरी नहीं है कि इंपेयरमेंट लॉस भी आए। अगर कोई इंडिकेटर आए तो हम एसेट को इंपेयरमेंट टेस्ट से गुजारते हैं। किधर से जी? इंपेयरमेंट टेस्ट से गुजारते हैं। और इंपेयरमेंट टेस्ट लगाने पर भी जरूरी नहीं है कि आपका एसेट इंपेयर हो, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। एक बच्चे ने मुझे कहा था कि जी लग रहा है मुझे समझ नहीं आई, तो इसलिए ये, ये आखिरी 10 मिनट उसके लिए 5-7 मिनट जो रह गए, ठीक है ना, वही सवाल। अच्छा, अब इंपेयरमेंट टेस्ट में हमने करना क्या है, हमने दो चीजों को कंपेयर करना है। पहली चीज होती है बुक वैल्यू और दूसरी चीज होती है रिकवरेबल अमाउंट, ठीक है, वो बाद में, बाद में, एक मिनट। बुक वैल्यू मिसाल के तौर पे 200 है, और रिकवरेबल अमाउंट 250 है। रिकवरेबल अमाउंट इज द औकात ऑफ एसेट। तो आप क्या कहोगे, 200 पे हमने एसेट रखा हुआ है, फ्यूचर में इससे 250 का फायदा आएगा, तो फ्यूचर का गेन है ना, मत रिकॉर्ड करो, there is no impairment loss. लेकिन अगर खुदा ना खास्ता ऐसा हो जाए कि 200 वाला एसेट हो लेकिन रिकवरेबल अमाउंट उसकी 180 आ जाए, तो हम क्या कहेंगे, औकात तो बाहर होएगा। ठीक है, आपने एसेट को ओवरस्टेट किया हुआ है, मैक्सिमम रिकवरी उसकी 180 की है, तो 20 रुपए जो फ्यूचर में उसने नुकसान देना है, आज 200 लगाओ और उस चीज से फायदा कल को 180 का आए तो 20 का नुकसान हो गया ना। आज आप दो सौ लगाया ही होता है ना एसेट पे, मिसाल के तौर पे 200 आज मैंने लगाया, अगर एक चीज मेरी 200 की है, मैंने मिसाल के तौर पे 200 की एक चीज खरीदी और फ्यूचर में वो 180 का फायदा देगी, तो 20 का नुकसान है कि नहीं है? और बोलो, तो फ्यूचर का लॉस है। प्रूडेंस कहता है इसको आज ही रिकॉर्ड करो, इसको रिकॉर्ड करते हैं। ठीक है, ये तो होगी मेन बात। पहली क्या, इंपेयरमेंट टेस्ट कब लगाना है? हर साल लगाएंगे, हर साल पाबंदी से टेस्ट लगाएंगे? ना ना ना, जब कभी कोई इंडिकेटर परसों पढ़ाऊंगा ना, कल तो अब टेस्ट वाला सवाल करना है, ठीक है ना, टाइम बच गया तो इंडिकेटर्स की बात शुरू कर देंगे। इंपेयरमेंट टेस्ट हर साल नहीं, पहली बात तो ये हर साल इंपेयर करना ही नहीं है एसेट को, डेफिनेट हर साल करना है। इंपेयर कब करना है? जब इंपेयरमेंट टेस्ट से गुजर कर पता लगे इंपेयरमेंट हो गई है। और इंपेयरमेंट टेस्ट क्या हर साल लगाना है? वो भी है। जब कभी इंडिकेटर आए तो इंपेयरमेंट टेस्ट लगाना है। इंपेयरमेंट टेस्ट में हमने ये दो चीजें कंपेयर करनी है, बुक वैल्यू और रिकवरेबल अमाउंट। रिकवरेबल अमाउंट के बारे में कहा था, ये क्या है जी? ये होती है higher of number one fair value less cost to sell, number two value in use. ठीक है, वैल्यू इन यूज के बारे में आपको बताया था, ये क्या होती है? ये होती है जी present value of net future cash flows. ठीक है ना, ओके, ठीक है। अच्छा आमिर जरा जाएं सरदान को, सिर्फ 2 से 3 मिनट चाहिए। अच्छा उसके बाद वैल्यू इन यूज निकालनी है, पहले fair value less cost sell निकालते हैं। बुक वैल्यू अवेलेबल थी सवाल में, इधर देखो मैं बस 2 की बात कर रहा हूं, बस 2, बस 2 कॉस्ट लेस उन्होंने कहा ये भी मत करो कैलकुलेटर पे, ये भी आपको देते हैं, बुक वैल्यू ही दे दी, डब्ल्यू डी वी ही दे दी। बस 2 की कितनी है 160, तो 160 बुक वैल्यू आ गई। ठीक है, नेक्स्ट अब रिकवरेबल अमाउंट निकालनी है जो कि दो फिगर्स के कंपैरिजन से निकलेगी अगेन, एक फेयर वैल्यू कॉस्ट सेल, दूसरा वैल्यू इन यूज, जो इनमें से हायर हुआ वो। ठीक है, तो फेयर वैल्यू कहा था ये कॉस्ट टू सेल है इंक्रीमेंटल, ठीक है ना, बताया था कल। ठीक है, तो fair value 150 cost to sell 4, तो 150, 150 minus 4, 146 is fair value less cost to sell. Value in use के लिए छोटी सी वर्किंग करेंगे। ठीक है, अब वैल्यू इन यूज जो है ना जी, वो निकालनी होती है हमने जिस साल पे ये इंपेयरमेंट टेस्ट, जिस वक्त से इंपेयरमेंट टेस्ट लगा रहे हैं। तो उसने क्या कहा था, remaining life of both buses is 3 years tending on 31 December 12, fair value less cost to sell is on 31 December, हर चीज 31 दिसंबर 12 पे, तो वैल्यू इन यूज भी किस दिन निकालनी है, 31 दिसंबर 12 पर। ठीक है, लेकिन अगर 12 पर वैल्यू इन यूज निकालनी है तो जो कैश फ्लोज होंगे यूज वाले वो 12 के तो नहीं ना होंगे, वो फिर अगले रिमेनिंग लाइफ के सालों के, ठीक है। एक चीज, सवाल खामोश हो, वैसे तो सवाल खुद बता दिया करेगा, लेकिन सवाल खामोश भी हो तो अज्यूम किया करो जो फ्यूचर कैश फ्लोज हैं वो हर साल का कैश फ्लोज उस साल के एंड पे आने हैं। वरना आप यूं कह सकते थे ना बस ने चलना पूरा साल है तो पचपन पचपन रुपए पूरे साल में आहिस्ता आहिस्ता आने हैं, तो किस वक्त लें? तो भाई सवाल खामोश हो तो साल के एंड पे लें, ठीक है। यानी मैं यूं कह सकता हूं कि 31 दिसंबर 13 पर मुझे 55 इनफ्लो होगा, 5 आउटफ्लो होगा। 31 दिसंबर 14 पर, वो कह रहा था ना अगले 3 साल के कैश फ्लोज हैं, ठीक है, 55 इनफ्लो होगा, 5 आउटफ्लो। क्यों? एनुअल इनफ्लोज 55 55 55, तीन साल के, तीन साल के क्या था expected cash flows in next 3 years, ठीक है। पच-, बस 2 की बात कर रहा हूं, 55 55 55 एनुअल इनफ्लोज है ना, फिर 5 5 5 एनुअल आउटफ्लोज, फिर तीसरे साल के एंड पे 3 रुपए बेचकर कबाड़िए को और 1 रुपया डिस्पोजल कॉस्ट, ठीक है। तो 31 दिसंबर 15 पर भी 55 और 5, ये बात समझ आती है। तीसरे साल के एंड पे 3 और 1 समझ आता है। लो भाई, फ्यूचर के नेट कैश फ्लोज कितने हैं? 50, 50 और 52। अब ये क्या है? ये नेट कैश फ्लोज हैं। क्या है ये? नेट कैश फ्लोज हैं, ओके। अभी इनकी प्रेजेंट वैल्यू नहीं निकली। अब यहां पे हम प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर लगाया करते थे, 10% अगर रेट हो, कैलकुलेटर हाथ में रखें, 1.1 रेज टू पावर माइनस 1 करते थे, क्योंकि इसको एक साल पीछे लाते थे। बोलो, इसको 2 साल पीछे, इसको 3 साल पीछे, तो 1.1 raise to power minus 2, 1.1 raise to power minus 3, तो आंसर आ जाता था हमारा। ऐसे ही है। अब ये 1.1 रेज टू पावर माइनस 1 करो जरा, 0.909, ये काम उसने कहा था तकलीफ मत करो, मैं खुद निकाले देता हूं। Present value factor based on 10% rate is for year 1 909, point eight, uh, eight two six for year 2 and point seven five one for year 3। Check करके देख लो, 1.1 raise to power minus 2 करो, point eight two six, one point one raise to power minus three करो, तो ये निकाल के, बस इतनी सी बात, ये निकाल के उसने दे दिया था, ठीक है ना। तो इसलिए ये लिखने की भी जरूरत नहीं थी, ये, ये लिखने की भी जरूरत नहीं थी, हम डायरेक्ट वही फिगर लिख लेते हैं जी, point nine zero nine, point eight two six, point seven five one. अगर मैं इसको ए कह दूं, इसको बी कह दूं, तो जो प्रेजेंट वैल्यू निकलेगी, जिसको मैं वैल्यू इन यूज कहना चाह रहा हूं, वो निकलेगी ए इंटू बी करके, 46, 41, 30, टोटल 126। ये क्या है? वैल्यू इन यूज, दोनों में से हायर क्या है? अब एसेट 160 पे किताबों में नजर आ रहा है, शर्म नहीं आती? लोगों को धोखा देते हो, 146 औकात, चीज ने 146 ला के देने तुम 160 पे दिखा रहे हो, नीचे लाओ इसको उठाकर। 14 रुपए का इंपेयरमेंट लॉस आ गया। स्टेप 3 में हम इंपेयरमेंट लॉस निकाला कर, ठीक है।
ओके, इसकी एंट्री होगी, क्या एंट्री होगी? Impairment loss debit, accumulated impairment loss. अच्छा अगली बात, अगली बात, डेप्रिसिएशन के लिए अब ये 160 पुराना नहीं यूज होगा, ये 146 पे आ जाना है एसेट ने, तो revised book value divided by remaining life, समझा चुका हूं। अगर एसेट की बुक वैल्यू हिल गई है, इंपेयरमेंट लॉस आया तो बुक वैल्यू हिल गई है ना, तो फिर आपको रिवाइज बुक वैल्यू को रिमेनिंग लाइफ पे डेप्रिशिएट करना। समझ आइए कुछ अब? अच्छा, वो वहां से तस्वीर खींचना और बस वन के लिए यहां से सेम फॉर्मेट के ऊपर मैंने आप लोगों के लिए नोट किया हुआ है, ये यहां से खींच लो। नहीं नहीं, आज दोबारा खींच लो। ये देखो, बुक वैल्यू निकाली, फेयर वैल्यू कॉस्ट निकाली, वैल्यू इन यूज के लिए नेट कैश फ्लो निकाले, प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर लिखा, टोटल प्रेजेंट वैल्यू आई, यहां पर आ गया। ये बुक वैल्यू कम है, रिकवरी अमाउंट ज्यादा है, no impairment loss, therefore no impairment entry. और डेप्रिसिएशन के लिए भी बुक वैल्यू रिवाइज करके रिमेनिंग लाइफ में डेप्रिशिएट नहीं करेंगे। ओके, <clears throat> होमवर्क के अंदर क्लास वर्क को ही रिवाइज करना, और जो प्रैक्टिस सेट 6 तक सवाल है उनमें से कोई मसला हो तो कल डिस्कस करेंगे, दोबारा कर लेना जिन्होंने नहीं किए। अल्लाह हाफिज।